Hello everyone and once again welcome to NS Online Education. My name is Naveen Kumar and I hope आप लोगों का GATE एग्ज़ाम अच्छा गया होगा। काफ़ी टाइम से हम इस GATE एग्ज़ाम के लिए आप लोगों को प्रिपेयर करा रहे थे। वैसे काफ़ी टाइम से नहीं, हम दिसंबर से आप लोगों को इसके एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करा रहे थे और क्योंकि दिसंबर से ही मैंने इसको स्टार्ट किया और हमारी टीम ने इसको स्टार्ट किया और दिसंबर के बाद जो है हमने कंटिन्यूसली आप लोगों को वीडियोस प्रोवाइड की हैं और हमने जो टॉपिक टारगेट्स किए थे वो थे आपके most important topics for your GATE exam और बहुत सारे क्वेश्चन आपके इन टॉपिक से पूछे गए। दिसंबर से लेकर के ये जो आपका ट्वेल्थ फैब है, ट्वेल्थ फैब तक आपको जो है बहुत सारा कंटेंट हमारे इस चैनल पे आपको प्रोवाइड किया गया। और इवन जो ट्वेल्थ फैब है उस उस दिन तो मैंने आप लोगों को एट वीडियोस प्रोवाइड की थी। आप लोग भी पढ़ पढ़ करके परेशान हो गए होंगे, but the thing is that उनसे भी काफ़ी क्वेश्चंस आपके आए और एंड I hope आप लोग उन क्वेश्चन को ज़रूर सॉल्व करके आए होंगे। ठीक है, तो काफ़ी ज़्यादा कंटेंट आपको, जो भी अच्छा कंटेंट है, जो भी इंपॉर्टेंट कंटेंट था रिलेटेड टू GATE एग्ज़ाम, हमारी पूरी कोशिश रही कि वो आपको एग्ज़ाम के लास्ट डे तक प्रोवाइड कराते रहें, क्योंकि हमने थोड़ा लेट स्टार्ट किया था, अदरवाइज़ जो है पूरा ही सिलेबस कवर कर लेते। बट द अच्छी बात ये रही कि जो हमने सिलेबस कवर किया उसमें से बहुत सारे क्वेश्चन आपके GATE एग्जाम में पूछे गए, तो उसको भी हम डिस्कस करेंगे। इसके अलावा बच्चों <clears throat> हम आज हम बात करेंगे आपकी जो भी क्वेरीज रहती हैं GATE एग्ज़ाम के बाद, जैसे कि पेपर कैसा आया था, टफ था, इजी था, क्योंकि उससे डिटरमाइन होता है कि आपका जो Cutoff है वो क्या रहने वाली है। तो Expected Cut-OFF की भी बात करेंगे इस video में। इसके अलावा हम बात करेंगे कि अब आगे क्या स्ट्रेटजी हमारी होनी चाहिए, या फिर आपका जो आंसर किया वो कब तक आएगा, और रिजल्ट तो आपको पता ही है आपका मार्च में आएगा, तो जो उन्होंने साइट पे आपको बताया हुआ है। ठीक है, तो इन सब इशू से रिलेटेड हम आज आपको बताएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वाज पेपर इजी और डिफ़िकल्ट। देखिए, अगर बात करें कि कोई भी पेपर डिफ़िकल्ट और इजी होता है, तो अगर इंडिविजुअल लेवल पे बात करें तो देखिए दो टाइप के बच्चे होते हैं, एक जिनका थोड़ा टेक्निकल स्ट्रांग होता है और एक होते हैं बच्चे जिनका थ्योरी स्ट्रांग होता है। ठीक है, और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनका दोनों स्ट्रांग होता है। ठीक है, वो वो टॉपर <laughs> वो टॉपर्स होते हैं। ठीक है, बट अगर बात करें कि अगर आप इस इस इन टाइप के बच्चों में अगर आते हैं, टेक्निकल जिनका स्ट्रांग होता है, तो इस टाइप के जो बच्चे होते हैं उनके लिए पेपर इजी होगा। ठीक है, उन बच्चों के लिए पेपर इजी रहा होगा, क्योंकि जस्ट because इस जो आपका पेपर अभी हुआ है उसमें Bioprocess से काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे और कह सकते हैं कि टेक्निकल एस्पेक्ट जो था वो बहुत ज़्यादा था। ठीक है, जो भी क्वेश्चंस आपके पूछे गए वो ज़्यादातर जो है एनालिटिकल और टेक्निकल जो थे उस चीज़ के ऊपर आपका बेस था, ठीक है। तो अगर आपका ये स्ट्रॉन्ग है पॉइंट तो आपका पेपर काफ़ी अच्छा गया होगा और पेपर आपका बहुत ईजी रहा होगा आप लोगों के लिए। बट अगर बात करें कि जो बच्चे सिर्फ थ्योरी पर फोकस करके गए थे और जिन्होंने टेक्निकल चीज़ें नहीं देखी, मतलब Bioprocess नहीं पढ़ा और बाकी टेक्निक्स वगैरह को ज़्यादा अच्छे से नहीं देखा, तो उन लोगों के लिए पेपर थोड़ा जो है डिफ़िकल्ट माना जाएगा। जस्ट because Bioprocess से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन थे और बाकी चीज़ों से रिलेटेड भी टेक्निकल क्वेश्चन जो हैं वो ज़्यादा दिखे पेपर में as compare to theory questions. Theory questions में भी जो बच्चों आए मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन, अब की बार जो है फर्स्ट टाइम इन्होंने मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन भी डाले हुए थे, जहां पर आपका क्या था, एक से ज़्यादा जो है आपको ऑप्शन सेलेक्ट करने थे, ठीक है। मोर देन वन जो है आपके ऑप्शंस उसमें क्वेश्चंस में आ, आंसर उसमें थे उस क्वेश्चंस में। और आ, जैसे कि मैंने आपको बताया था, और हाँ एक वीडियो बच्चों मैंने थर्टीन फेब को भी अपलोड की थी मॉर्निंग में, ठीक है। आ, रात के टाइम मैंने जैसे कि उस वीडियो में बताया इसलिए नहीं की क्योंकि रात के टाइम आप वैसे ही इतना ज़्यादा पढ़ करके और थक गए होंगे, तो इसलिए मैंने सोचा था कि उसको वीडियो में आ, उस वीडियो को मॉर्निंग में अपलोड करें और अराउंड फाइव मैंने मॉर्निंग में उसको अपलोड किया था। उसमें मैंने आपको बताया था कि मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन आने वाले हैं और इनका क्या है बच्चों, जीरो नेगेटिव मार्किंग क्या है, इन इनके ऊपर जीरो नेगेटिव मार्किंग है, ये भी मैंने आपको बताया था। और उस वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि किस टाइप के क्वेश्चन पहले करने चाहिए, किस टाइप के बाद में करने चाहिए, ताकि पेपर भी ना छूटे, स्कोर भी अच्छा है और ऐसा ना हो कि नेगेटिव मार्किंग के डर से आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन छोड़ करके आ जाए। तो वो सारी स्ट्रेटेजी तो हमने वहाँ पे डिस्कस की थी, ठीक है। उसमें मैंने एमसी ये भी बताया था कि मल्टीपल सेलेक्ट क्वेश्चन आएंगे, जीरो नेगेटिव मार्क जीरो है नेगेटिव मार्किंग, that means आप उनको अटैम्प्ट करेंगे तो आपका कोई भी मार्क्स डिडक्ट नहीं होगा इन केस अगर आप उसको रॉन्ग करके आते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने वहाँ पे डिस्कस की थी। बात करते हैं तो थ्योरी जो बच्चे, मैंने अभी जैसा आपको बताया कि अगर आपका थ्योरी आप ज़्यादा पढ़ करके गए थे और Bioprocess पे आपने कम फोकस किया तो मुझे नहीं लगता आप लोगों का पेपर इतना अच्छा गया होगा। तो आप लोगों के लिए पेपर मैं कहूँगा कि डिफ़िकल्ट रहा होगा, ठीक है, जहाँ तक मुझे बच्चों ने बताया कि जिस टाइप का पेपर आपका आया है, ठीक है। अभी तक तो ऑफिशियल साइट पर क्वेश्चन पेपर नहीं आया है और आंसर की भी नहीं है। देखिए आंसर की और जो क्वेश्चन पेपर है वो जनरली आपका अपलोड हो जाता है विद इन वीक और टू वीक, ठीक है, विद इन वीक और आप कह सकते हैं टू वीक्स में आपका जो है वो पेपर जो है क्वेश्चन पेपर और आंसर की जो है वो आपको अवेलेबल हो जाएगी GATE की साइट पर, और नेक्स्ट मंथ जो है आपका रिजल्ट भी अनाउंस कर देंगे आईआईटी बॉम्बे, ठीक है। तो ये तो बात हुई। और अगर आप बात करें ओवरऑल पेपर की, तो ओवरऑल जो है ज़्यादातर बच्चे ये कह रहे हैं कि पेपर जो है मॉडरेट रहा, ठीक है, ना ज़्यादा डिफिकल्ट बोल बोल रहे हैं बच्चे, ना ही ज़्यादा इजी बोल रहे हैं, बट इसको मॉडरेट की कैटेगरी में रखा गया है, ठीक है। बट एज सच आप कोई भी नहीं बता सकता कि पेपर कैसा रहा, क्योंकि हमें ये देखना होता है कि जो जो आपके दस हज़ार बच्चे अप्रॉक्सीमेट जो आपके GATE एग्ज़ाम को देने गए हैं, उन्होंने क्या क्या किस टाइप की प्रिपरेशन करके गए थे, किस टाइप का उनका माइंडसेट रहा GATE का पेपर देते हुए। तो इन ये सब चीज़ें क्या है बच्चों जज करने वाली होती हैं, बट इसका मतलब आउटकम क्या रहेगा, क्या Cutoff रहेगी, वो आपको कोई भी नहीं बता सकता, ठीक है। हम सिर्फ बात कर सकते हैं कि ट्रेंड कैसा रहता है, ठीक है। हम ये बता सकते हैं ट्रेंड कैसा रहता है, बट हम ये नहीं जानते कि वो जो दस हज़ार बच्चे जिन्होंने ये एग्ज़ाम दिया है उनका क्या मेंटेलिटी रहा होगा, ठीक है। और मतलब ऑन एन एवरेज दस हज़ार बच्चे जो हैं बायोटेक का एग्ज़ाम देते हैं, ठीक है। तो वो तो वो तो क्या होता है, जब तक आपका Cutoff नहीं आ जाएगा तब तक नहीं पता चलेगा कि पेपर इजी है या था या डिफ़िकल्ट था, क्योंकि हम देखते हैं कि एक ओवरऑल जो पॉपुलेशन है वो जब GATE एग्ज़ाम देने गई तो मोस्ट ज़्यादातर बच्चों का कैसा रहा पेपर, ठीक है। तो ज़्यादातर बच्चे जो बता रहे हैं वो बता रहे हैं कि मॉडरेट रहा, तो उसके अकॉर्डिंग हम मान सकते हैं कि मॉडरेट रहा, बट जो फैक्ट है वो तभी सामने आता है जब डेटा सामने आता है। तो डेटा अभी हमारे पास अवेलेबल है नहीं, और जैसे ही अवेलेबल हो जाएगा तो वो भी आप लोगों को बताया जाएगा। तो टेंशन मत लीजिए, ठीक है, टेंशन मत लीजिए, क्या होगा आगे चलते हैं। तो ये ये तो बात रही टेक्निकल। इसके अलावा अगर मैं आपको बताऊं कि अगर आप लोग हमारे चैनल से जुड़े हुए थे दिसंबर से, जो मैंने आप लोगों को वीडियो कंटेंट प्रोवाइड कराया है, ठीक है, अगर आप हमारे चैनल से जुड़े हुए थे तो मैं आप लोगों को एक बार जो है बताना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल से जुड़े हुए थे तो आप लोगों के कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए, मैं आप लोगों को एक बार दिखाना चाहूँगा। तो देखिए वो प्लेलिस्ट है जो हमने आप लोगों के लिए बनाई थी और दिसंबर से I think upload start किया था। तो GATE 2021 most important topics इसमें हमने कवर किए थे, और देखिए काफ़ी ज़्यादा आपके जो टॉपिक्स हैं वो मैंने एक जो बच्चों ने मुझे बताया कि सर आपने जो जो पढ़ा है उसमें से क्या क्या टॉपिक्स आपके आए थे, तो वो मैं आप लोगों को एक बार बता रहा हूँ। तो देखिए एक स्टोइकोमेट्री से आपका क्वेश्चन आया था। देखिए स्टोइकोमेट्री पे मैंने दो वीडियोस डाली हुई थी, ठीक है, तो इनसे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपका पूछा गया है। इसके अलावा बच्चों ग्रोथ काइनेटिक्स, ग्रोथ काइनेटिक्स आपका क्वेश्चन आया है, और इसमें बच्चों मैंने आपको बताया था decimal reduction time, decimal reduction मैंने बताया था आपको डेसिमल रिडक्शन टाइम के बारे में, और उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपका मुझे बच्चों ने बताया कि GATE एग्जाम में आया है। इसके अलावा जो है batch pro, batch process, batch process से भी आपके क्वेश्चन आए हैं और वो भी हमने कवर किया। तीन, तीन पार्ट्स में हमने बैच प्रोसेस को, बैच रिएक्टर को कवर किया, और ज़्यादा टाइम देना उसको ज़रूरी था क्योंकि सारी चीज़ें बेसिक्स जो है यहाँ पर हमने पूरा आपका बेसिक्स बनाया था। तो अगर आप हमारे साथ जुड़े हुए थे तो आपको पता है कि किस तरीके से आपका बेसिक बनाया गया था, ताकि किसी भी टाइप का क्वेश्चन आ जाए तो आप उसको सॉल्व करके आएंगे आएंगे। तो इस तरीके का आपका जो है एनवायरनमेंट आपको प्रोवाइड किया गया था, ठीक है। ये जो आपका कंटेंट है।
इसके अलावा देखिए एंजाइम, एंजाइम से रिलेटेड जो है बहुत सिंपल एक क्वेश्चन आया था, उसमें ज़्यादा आपको कुछ पता होना भी ज़रूरी नहीं था। तो जैसा मुझे बच्चों ने बताया है कि वी मैक्स से वी जो नॉर्मल आपका फॉर्मूला है, यानी कि माइकलसन मिंटन काइनेटिक्स से आपका एक क्वेश्चन आया था, तो वो भी आपने यहाँ पे सॉल्व अटेम्प्ट किया होगा और आपने उसको भी आंसर किया होगा। इसके अलावा देखिए हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी, एक पूरा वीडियो बनाया था हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी पे, क्योंकि मुझे पता था कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इससे रिलेटेड एक वीडियो आपको प्रोवाइड किया गया था और इससे रिलेटेड आपका एक क्वेश्चन भी आया है इस बार के GATE एग्जाम में, ठीक है। इसके अलावा ये तो एंटीबॉडी वगैरह मैंने डिस्कस किया, इनसे क्वेश्चन नहीं आया, और सेल सिग्नलिंग से क्वेश्चन नहीं आया आपकी बार, और फैट बैच से भी कोई क्वेश्चन नहीं आया, एक ही वीडियो डाला था मैंने इसका, और ये भी मैंने आपको वीडियो डालते समय बताया था कि इससे रिलेटेड ज़्यादा क्वेश्चन आपके पूछे नहीं गए हैं। तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको पहले ही बता दी थी कि फैट बैच इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता है, बट फिर भी क्योंकि उससे दो तीन क्वेश्चन आए थे तो यहाँ पे हमने उसको भी डिस्कस किया। इसके अलावा देखिए C S T R, C S T R से रिलेटेड एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था, और देखिए सी एस टी आर की दो वीडियो भी आपको मैंने यहाँ पे प्रोवाइड की थी। और देखिए इतना स्पेसिफिक मैंने आपको पढ़ाया था कि मुझे बच्चों ने बताया कि सर आपने जो फॉर्मूले डिस्कस किए उनसे रिलेटेड आपका डायरेक्ट क्वेश्चन बना है। इसके अलावा फिर स्टरलाइजेशन आप नहीं कह सकते कि आपका कुछ क्वेश्चन मतलब बच्चों ने नहीं बताया कि स्टरलाइजेशन से आपकी बार कोई ऐसा स्पेसिफिक कोई क्वेश्चन पूछा गया आपसे, तो स्टरलाइजेशन से शायद आपका क्वेश्चन नहीं आया आपकी बार, बट ये भी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक था। इसके अलावा ये यहाँ से भी नहीं आया आपका। और स्केल अप, स्केल अप से देखिए एक क्वेश्चन आपका पूछा गया, स्केल अप भी आपका टारगेट किया गया था। इसके अलावा बच्चों ने मुझे बताया मास ट्रांसफ़र से आपका एक क्वेश्चन आया जिसमें आपने ऑक्सीजन ट्रांसफ़र रेट, तो ऑक्सीजन ट्रांसफ़र रेट से रिलेटेड आपका एक क्वेश्चन यहाँ से भी आपका पूछा गया था, ठीक है। तो वहाँ पर I hope आप लोग उसको भी अटेम्प्ट करके आए होंगे, उसको भी सॉल्व करके आए होंगे, क्योंकि यहाँ पे भी वो फॉर्मूले आपके सब डिस्कस किए थे मास ट्रांसफ़र से। इवन के एल ए मेजरमेंट भी सिखाया था, बट इतना इंपॉर्टेंट था नहीं। जो चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं थी वो मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बता दिया था कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आने के चांसेस कम हैं, क्योंकि उससे कोई क्वेश्चन अभी तक पूछा नहीं गया था। तो जनरली यही होता है कि ट्रेंड अपने आप को रिपीट करता है, ठीक है। इसके बाद देखो ये टेक्निक्स से रिलेटेड आपको वीडियोस प्रोवाइड की गई। उसके बाद हीट ट्रांसफ़र, हीट ट्रांसफ़र से रिलेटेड एक ही फॉर्मूला आपको पढ़ाया गया और एक ही आपका न्यूमेरिकल जो है, मुझे बच्चों ने बताया कि एक ही न्यूमेरिकल आपका हीट ट्रांसफ़र से बना और वही एक ही फॉर्मूला जो है आपका पढ़ाया भी गया था यहाँ पर। तो देखिए कितना अच्छा मतलब कोइंसिडेंस, देखिए एक ही फॉर्मूला हीट ट्रांसफ़र से पढ़ा हमने पूरा। देखिए बारह मिनट का वीडियो है और इसमें सिर्फ एक ही आपका जो है फॉर्मूला है और उससे रिलेटेड ही आपका डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। तो मतलब आप देख सकते हैं कि जितने टॉपिक डिस्कस किए हैं जनरल मतलब ओवरऑल बात करें तो उस, हर टॉपिक से एक क्वेश्चन जो है आपका जनरली पूछ लिया गया है। तो काफ़ी जो है आ, अगर आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहे और आपने इन कंटेंट को देखा है तो मुझे हंड्रेड परसेंट यकीन है कि आपका जो है आपने वो क्वेश्चन अटेम्प्ट किए होंगे, ठीक है, या और आपको बेनिफिट यहाँ से मिला होगा काफ़ी ज़्यादा।
इसके अलावा बात करें तो यहाँ से कोई नहीं आया डीएनए, अब की बार ये डीएनए डाइजेशन और जेल एनालिसिस से कोई क्वेश्चन नहीं आया। जनरली वैसे इस टॉपिक से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। देखिए मैट्रिक्स डिस्कस किया था और मैट्रिक्स डिस्कस में अब की बार जो क्वेश्चन आया वो डिटर्मिनेंट से आया, आइगन वैल्यू से नहीं आया और डिटर्मिनेंट से आया। और डिटर्मिनेंट में देखिए फोर बाई फोर मैट्रिक्स से क्वेश्चन आया और फोर बाई फोर मैट्रिक्स जो है उससे रिलेटेड मैंने आपको एक क्वेश्चन कराया, क्योंकि मैंने डिटर्मिनेंट में आपको बताया था कि one two by two matrix है तो कैसे निकालेंगे, वन बाई वन मैट्रिक्स है तो कैसे निकालेंगे, थ्री बाई थ्री मैट्रिक्स है तो कैसे निकालेंगे, फोर बाई फोर मैट्रिक्स तक भी मैंने आपको डिस्कस किया था। उसके बाद बच्चों एक ये वीडियो बनाई थी मैंने last two day strategy, last two day strategy, और इसके बाद देखिए इंस्ट्रूमेंट टेक्निक्स, इसको अभी आएंगे दोबारा इस पर। बाकी जो है इंस्ट्रूमेंट टेक्निक से भी मुझे बताया गया बच्चों कि आपके यहाँ से भी काफ़ी क्वेश्चन आए हैं, ठीक है। तो ये इतने सारे क्वेश्चन जो है आपको प्रोवाइड किए गए और जो मुझे बच्चों ने बताया ये डिस्कस करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि देखिए कितना बेनिफिट आपको इस चैनल से मिला है, इन वीडियो से मिला है, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप लोगों का कितना फ़ायदा हुआ होगा। मुझे तो लगता है कि आप लोगों ने इन क्वेश्चंस को बहुत ही अच्छे से आंसर किया होगा। देखिए थ्योरी में देखिए टू डे स्ट्रेटजी जो मैंने आपको बताई थी उसमें मैंने आपको बताया था कि एग्रोबैक्टीरियम जरूर पढ़ के जाइएगा, और देखिए एग्रोबैक्टीरियम से रिलेटेड आपका क्वेश्चन पूछा गया। इसके अलावा जो मैंने आपको लास्ट डे, देखिए लास्ट डे जो मैंने आपको मेहनत की थी ट्वेल्थ फेब को, ट्वेल्थ फेब को मैंने आपको क्या प्रोवाइड किया था, आपको अप्रॉक्सीमेट एट वीडियोस, मैं पूरे दिन बैठा रहा और मैंने सोचा कि आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड करनी चाहिए, तो मैंने पूरे दिन बैठ करके आपको एट वीडियोस प्रोवाइड की और इन एट वीडियोस में से जो है टेक्निक्स के ऊपर आपके दोनों क्वेश्चन बन गए जो हमने डिस्कस किए थे। और क्योंकि मतलब क्या है वो टेक्निक्स बार बार रिपीट हो रही थी, मतलब वो जो क्वेश्चंस थे टेक्निक से रिलेटेड बार बार रिपीट हो रहे थे, लेकिन फिर भी मैंने आपको कराए ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। तो वहाँ पर जो है आपका इनसे भी रिलेटेड क्वेश्चन आपके पूछे गए, ऐसा मुझे बताया गया है। और यहाँ से आपका कोई प्रोटीन का सेकेंडरी स्ट्रक्चर पर आपके क्वेश्चन पूछे गए थे कि प्रोटीन में अल्फा हेलिक्स और बीटा शीट का जो है स्ट्रक्चर, वो तो वहाँ से आपका एक क्वेश्चन आया। इसके अलावा मुझे बच्चों ने बताया कि अनरूटेड ट्री, अनरूटेड ट्री, और ये भी क्वेश्चन मैंने आपको इन्हीं एट वीडियोस में आपको कराया था कि आप कैसे अनरूटेड ट्रीज काउंट कर सकते हैं, तो उसका फॉर्मूला भी मैंने वहाँ पे आपको डिस्कस किया था। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा आपको यहाँ से बेनिफिट मिला और ज़्यादा वीडियोस भी नहीं हमने अपलोड की थी, मतलब पूरा सिलेबस भी नहीं कवर किया था, लेकिन जो जो आपको पढ़ाया गया उस उन सभी चीज़ों से क्वेश्चन आए। इसके अलावा सेल ऑर्गेनल से भी मैंने आपको बताया था कि यहाँ से भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मतलब इतना ज़्यादा <laughs> जो है मतलब स्पेसिफिक प्लांट हार्मोन भी मैंने आपको टॉपिक बताया था, बोला था कि इसको ज़रूर पढ़ लेना। तो देखिए इतनी सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे इतना बेनिफिट है। इसके अलावा कुछ टॉपिक्स तो रह भी गए होंगे जो यहाँ पर बच्चों ने मुझे उनको याद नहीं रहे होंगे तो उन्होंने बता नहीं पाए, तो इतना बेनिफिट आप लोगों को रहा। तो अगर आप लोग इस चैनल से जुड़े रहे तो मुझे लगता है कि आप लोगों के कैटेगरी, आप लोगों के लिए ना तो ये पेपर कोई डिफिकल्ट रहा होगा, ना ही ये पेपर आप लोगों के लिए मॉडरेट रहा होगा, ये पेपर आप लोगों के लिए रहा होगा ईजी।
अगर आप इस चैनल से हमारे साथ जुड़े हुए थे और अगर आपने हमारी सारी वीडियोस को देखा, रिवाइज करके गए, तो मैं ये मानता हूँ अगर आपने हमें फॉलो किया तो आपका ये पेपर आओगा ईजी। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग क्या आप लोगों ने ये चीज़ फील की जो आप लोग को यहाँ पे पढ़ाया गया वो आपके पेपर में आपको किस तरीके से हेल्प किया। आप कमेंट्स करके बताइए, आपके कमेंट से हमें पता चलेगा कि आ, कितने बच्चों को इस चीज़ से बेनिफिट मिला, किस तरीके से आप लोगों को इससे बेनिफिट मिला, तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और इसी से जो है हमारा मोराल थोड़ा बढ़ेगा और हम और ज़्यादा इसी टाइप का क्वालिटी कंटेंट आगे आपको प्रोवाइड करेंगे। होपफुली आपका GATE एग्ज़ाम इसी बार क्लियर हो जाएगा। आगे जो <laughs> कंटेंट मैं प्रोवाइड करने की बात कर रहा हूँ वो फर्दर एग्जाम के लिए, जैसे कि आप CSIR वगैरह आप प्रिपेयर करेंगे तो उसकी उस क्वालिटी कंटेंट की मैं आपको बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये तो आपका हो ही जाएगा। इसके बाद करते हैं बच्चों की Cutoff. तो ये एक आपके मन में क्वेरी रहती है कि आखिर Cutoff जो है वो क्या रहने वाली है आपकी बार। तो, तो Cutoff के ऊपर बात करें तो बच्चों क्या है कि यहाँ पे हम सिर्फ एक ट्रेंड बता सकते हैं, हम एक ट्रेंड को देख सकते हैं, कोई नहीं बता सकता कि Cutoff क्या रहने वाली है जब तक कि वो अनाउंस ना कर दी जाए, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये इन चीज़ों पर डिपेंड करते हैं कि आप जो ओवरऑल जो बच्चे जो एग्ज़ाम देने गए हैं उनको वो पेपर कैसा लगा, उनके लिए इजी था, मॉडरेट था, डिफ़िकल्ट था। जैसे कि मैंने बताया अगर वो आप हमारे साथ चैनल के साथ अगर जुड़े हुए थे तो Bioprocess से रिलेटेड आपकी बार सब कुछ पूछा गया था और वही सारी चीज़ें हमने डिस्कस की थी, तो आप लोगों के लिए पेपर ये बहुत ईजी रहा होगा। तो आप लोग निश्चिंत होकर के आराम से बैठ सकते हैं बिना टेंशन लिए हुए कि आपका क्या रिजल्ट आने वाला है, ठीक है। बट अगर एक ट्रेंड की बात करें तो देखिए 16 के बाद से मैंने आपको ट्रेंड दिखाया है, ज़्यादा पीछे जाने का कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि इतना ज़्यादा पीछे जा कर के क्या है बच्चों, वहाँ पर क्या है कि सिलेबस वगैरह और थोड़ा जो है बच्चों का माइंडसेट और जो नंबर ऑफ़ स्टूडेंट्स होते हैं वो काफ़ी डिफ़र करते हैं, तो इसलिए क्या है ज़्यादा इससे पीछे जाने का कोई फ़ायदा है नहीं। तो आप देख सकते हैं 2016 से यहाँ पर क्या है 26 गया, फिर 38 गया, फिर 27.9 एंड then 35, then 30। तो पॉसिबली अगर एक तरीके से ट्रेंड देखें तो ये वाला जो आप देख सकते हैं कि ये जो है ये अप्रॉक्सीमेट 30 के क्लोज जाने की कोशिश करता है और ये वाला जो ट्रेंड है ये जो है ये 40 के <laughs> क्लोज जाने की कोशिश करता है, ठीक है। तो मैं ऐसा मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये ट्रेंड आगे फॉलो होने वाला है, बट मैं एक आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पर रिपीटेशन कैसा है, ठीक है। बट ऐसा नहीं है कि यहाँ पे 40 आएगा, बट ओवरऑल ये मान करके चलिए कि आपका जो Cutoff है वो जनरली जनरल की बात की जाए तो 30 से आप ये मान करके चलिए कि 35, 30 से 35 जो है इन बिटवीन जो है, और 35 से कम ही रहेगी। 35 से अभी तक ये कभी कभी मतलब 2017 में काफ़ी ज़्यादा चली गई थी पेपर इजी होने की वजह से, बट अभी देखते हैं अभी क्या रहेगा कि पेपर तो मॉडरेट ही लग रहा है, इजी मॉडरेट कह सकते हैं आप लोग इसको।
मॉडरेट की कैटेगरी में मैं इसको लेकर के चल रहा हूँ। तो आप नहीं, थ्योरी तो बहुत ईजी आई थी पेपर में, थ्योरी बहुत ईजी थी, बट यही है कि जिन बच्चों का Bioprocess अगर ठीक था ना तो उन लोगों के लिए पेपर बहुत अच्छा रहा, क्योंकि थ्योरी ईजी थी और Bioprocess अगर उन्हें आती थी तो पेपर बहुत ईजी हो जाएगा, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि थर्टी या थर्टी फाइव या थर्टी सेवन कर लीजिए इसको, तो इन बिटवीन जो है Cutoff इसमें लाई कर सकती है। अब आप देख लीजिए आप कितने आंसर जो है करेक्ट करके आए हैं, उसके बेसिस पे आप डिसाइड कर सकते हैं। बात करें ओबीसी कैटेगरी की, और ओबीसी कैटेगरी में आप देख सकते हैं कि आप मान करके चलिए कि आपका थर्टी अगर आपके आ गए, ठीक है, तो आप थर्टी मान करके चलिए कि अगर आपके थर्टी है तो आप सेफ हैं, ठीक है। अगर आपके थर्टी है तो आप सेफ हैं, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, चाहे फिर आपका Cutoff क्या कुछ भी हो, ठीक है। जनरली क्या है थर्टी से ऊपर आप देख सकते हैं जनरली जाती नहीं है Cutoff. और एस सी एस टी का अगर आप ट्रेंड देखें तो यहाँ पर तो आपका ज़्यादा मतलब आप मान करके चल लीजिए मैक्सिमम टू मैक्सिमम ले लें तो ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से ऊपर भी ट्वेंटी सेवनटीन में देखें, इससे पहले कभी तो इससे ऊपर नहीं गई है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं थर्टी फाइव चली गई थी, बट मुझे नहीं लगता इतना ज़्यादा जाएगी। तो देखिए ट्रेंड, ये तो हम ट्रेंड ही देख सकते हैं कि ट्रेंड क्या चल रहा है, बट कोई भी ये नहीं बता सकता कि क्या रहेगी Cutoff. अगर कोई ये कहता है कि यही Cutoff आएगी तो वो आपका बेवकूफ़ बना रहे हैं, ठीक है, ऐसा नहीं होता है, कोई नहीं जज कर सकता। फैक्ट के बेसिस पे बात करेंगे और फैक्ट तब आता है जब आपके पास डेटा होता है। डेटा हमारे पास अभी है नहीं, डेटा जो है वो आई आई टीज़ के पास है, वो आंसर, आंसर की रिलीज़ करेंगे, क्वेश्चन पेपर रिलीज़ करेंगे, सबकी कॉपी चेक करेंगे, उनके पास डेटा आएगा और वो उस फैक्ट के बेसिस, उस डेटा के बेसिस पे आपको बताएंगे कि क्या आपका रिजल्ट है, ठीक है। तो हमसे प्रिडिक्ट कर सकते हैं और प्रिडिक्शन जो है वो लगभग ये हो सकता है। टेंशन मत लीजिए। देखिए कहीं पे आप अगर आप ये सोच रहे हैं कि हमारा कि ये इसमें इसके अंडर में तो मेरा पॉसिबल नहीं है, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। देखिए मैं भी यहाँ पे एक प्रिडिक्शन बता रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ ये रिजल्ट है, ठीक है। तो किसी की बातों में आकर के पहले तो टेंशन लेना आप बंद कर दीजिए, ठीक है। कोई भी भगवान नहीं है, किसी को भी नहीं पता कि क्या रिजल्ट आएगा। जब तक रिजल्ट ना आ जाए तब तक टेंशन मत लो, पहली बात तो ये चीज़, ठीक है। बट अगर आपको लगता है कि आपका स्कोर ज़्यादा ही कम रहने वाला है तो थोड़ा सा टेंशन आपको हो सकता है, बट उसे, उस टेंशन को भी लेकर के आपको कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा यही है कि स्ट्रेस, स्ट्रेस के साथ ज़रूर डील कर लीजिएगा इस टाइम पे, क्योंकि इस टाइम पे स्ट्रेस थोड़ा हो जाता है कि जब तक रिजल्ट नहीं आता कि क्या रिजल्ट आने वाला है, क्या रिजल्ट आने वाला है। ख़ास तौर पे उन स्टूडेंट्स को जो जिन्हें लगता है कि हम बॉर्डर पे रह सकते हैं या फिर बॉर्डर पे आएंगे, तो उन बच्चों को स्ट्रेस रहता है। बट लेकिन मैं ये मानता हूँ कि स्ट्रेस लेने से कोई फ़ायदा नहीं है। आप आगे की स्ट्रेटजी बनाइए कि आपको आगे क्या करना है, जो हो गया उसको आप चेंज कभी भी नहीं कर सकते, तो उससे उसको वहाँ पे आपको टाइम देने में आप सिर्फ और सिर्फ अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। और ये मान करके चलिए, देखिए <clears throat> इतने सारे बच्चे जो हैं, टेन थाउजेंड बच्चे जो हैं इस GATE एग्ज़ाम को देते हैं, बट सिलेक्शन सबका तो नहीं होता है, ठीक है। तो आप उस चीज़ को अब पर लेकर के परेशान मत होइए, ठीक है। सबको पता है एक लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का ही सिलेक्शन होना है, तो उस चीज़ से टेंशन लेकर के कोई फ़ायदा नहीं है। आप आगे फर्दर अपना स्ट्रेटजी बनाएं कि आप क्या कर सकते हैं, ठीक है। और उस स्ट्रेटजी के लिए बच्चों हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं। अब हम इस चैनल पे आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं C S I R and D B T। तो ये जो दो एग्ज़ाम हैं ये भी आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप Biotechnology के स्टूडेंट्स हैं। GATE एग्ज़ाम आपने क्वालिफाई किया, बहुत ही अच्छी बात है, बट आपको ये एग्ज़ाम तो बच्चों क्वालिफाई करने ही पड़ेंगे अगर आप बायोटेक के स्टूडेंट्स हैं, क्योंकि इनका जो एक कह सकते हैं अलग ही एक इनका स्टेटस है, ठीक है। ये जे आर एफ के लिए होते हैं एग्ज़ाम, इसके इस इनसे आपको पी एच डी में भी एडमिशन मिलता है और जे आर एफ भी मिल जाता है, ठीक है। तो ये अब आपका जो नेक्स्ट गोल है, अगर आपका GATE एग्ज़ाम अच्छा गया है तो अब आपका, और GATE एग्ज़ाम अगर अच्छा नहीं भी गया है तो सभी के लिए मैं बता रहा हूँ कि अब आपका नेक्स्ट गोल ये होना चाहिए C S R and D B T, ठीक है। बायोटेक में जो है बच्चों, अगर आप बीटेक से बायोटेक आपने किया है, मतलब अगर आप बीटेक स्टूडेंट्स हैं तो आप लोगों के पास जो है एडवांटेज ये होता है कि आप डायरेक्ट पीएचडी में एडमिशन ले सकते हैं। आपको जो है ज़रूरत नहीं है कि आप पहले एमटेक करें और उसके बाद पीएचडी करें, आप डायरेक्ट पीएचडी कर सकते हैं। बट डायरेक्ट पीएचडी के लिए आपको दो एग्ज़ाम चाहिए होंगे, या तो आपका GATE एग्ज़ाम क्लियर होना चाहिए तो आईआईटी GATE से भी ले लेती है, अदरवाइज़ जो है या तो आप सीएसआईआर क्लियर कर लीजिए, DBT क्लियर कर लीजिए, ठीक है। तो इस सीएसआईआर और DBT की जो है हम आपको क्वालिटी कंटेंट वो आपको प्रोवाइड कराने वाले हैं। आपने हम हमारा कंटेंट पहले ही देख लिया है, अगर आपने हमारे साथ रह करके GATE एग्जाम की तैयारी की है कि किस तरीके से हम आपको कंटेंट प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। लेकिन आपकी बार जो है और भी ज़्यादा अच्छा जो है आपको कंटेंट प्रोवाइड होने वाला है, ठीक है। तो आप हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं आगे के लिए, और नेक्स्ट पॉसिबली जो है नेक्स्ट वीक से आपका जो है ये कंटेंट आपको अवेलेबल होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। ठीक है, अगर तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप C S R and D B T के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर जो है आप लोगों के लिए आ, देख सकते हैं कि जो हमारी टीम है जो आप लोगों के लिए काम करेगी सी एस I R और DBT से रिलेटेड जो आपको कंटेंट प्रोवाइड करेगी, तो इसमें मैं हूँ, जैसे कि आप लोग तो मेरा कंटेंट पहले से देख रहे हैं, बट इसके अलावा जो है अब आपको राहुल सर की वीडियोस मिलनी स्टार्ट हो जाएंगी, और इसके अलावा जो है आपको दिव्या मैम से वीडियो मिलनी स्टार्ट हो जाएंगी, और स्मृति मैम भी आपको वीडियो प्रोवाइड कराना स्टार्ट करेंगे। कुछ वीडियोज़ आपने स्मृति मैम की देखी भी हैं, ठीक है। तो ओवरऑल आप देख सकते हैं कि काफ़ी एक्सपीरियंस है, ऐसा नहीं है कि हम फ्रेशर्स हैं जो आपको एकदम से वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं, हमारा काफ़ी एग्ज़ाम्स में एक्सपीरियंस रहा है, ठीक है।
तो आप उसकी टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिए। और GATE एग्ज़ाम तो आपने देख ही लिया है कि GATE एग्ज़ाम में जो हमने पढ़ा है वो ही आपको मिला है, जो हमने पढ़ा है उसी से रिलेटेड आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं और तो उससे आपको हमारा पता चल गया है कि हम किस तरीके से आपको प्रिपेयर कराने वाले हैं C S I R and D B T के लिए, ठीक है। तो अगर आप लोगों को हमारा कंटेंट वगैरह सब कुछ पसंद आया और आप कंटिन्यू करना चाहते हैं तो हमारे साथ ज़रूर जुड़े रहिएगा और इसको हम स्टार्ट कर देंगे पॉसिबली नेक्स्ट वीक से। इसके अलावा जाते जाते मैं आपको ये बात कहूँगा कि आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपका आ, पेपर कैसा गया, आपको क्या लगता है कि आपका स्कोर कितना रहने वाला है, ठीक है। जो भी आपको लगता है कि आपने कितना करेक्ट करके आए तो उसके अकॉर्डिंग आप अपना स्कोर बता सकते हैं। और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो वो भी आप मेंशन कीजिए कमेंट्स के अंदर। जो भी आपका नेक्स्ट वीडियो अपलोड होगा तो मैं कोशिश करूँगा कि आपके जो भी आपकी क्वेरीज है उनको सॉल्व करने के लिए एक वीडियो आपको अलग से बना करके वो प्रोवाइड करूँ उसके ऊपर, ठीक है। तो कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आप लोगों का एग्ज़ाम कैसा रहा, आप लोगों को हमारे चैनल से हेल्प मिली या नहीं मिली, जो भी आपके व्यूज़ हैं वो आप ज़रूर यहाँ पे प्रेजेंट करें, ठीक है। और बाकी प्रिपेयर का स्टार्ट अपना तैयार रहें सी एस I R और DBT के लिए प्रिपेयर करने के लिए। अगर आपने ये एग्ज़ाम निकाल लिया तो आप ये समझिए कि आपने इंडिया में जो टॉप मोस्ट एग्ज़ाम है Biotechnology स्टूडेंट्स के लिए आप उसको क्रैक कर लेंगे, वो है सी एस I R, ठीक है। काफ़ी टफ टफ एग्ज़ाम है, बट ऐसा नहीं है कि आप कोई उसे कर नहीं सकता। हम आपको इस तरीके से पढ़ाएंगे, आपको लगेगा कि ये तो बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं है, आपको बहुत ईजी लगेंगी चीज़ें, ठीक है। इस तरीके से आपको प्रिपेयर कराएंगे और आपका ये एग्ज़ाम भी हम आपको क्रैक कराएंगे, ठीक है। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे साथ बने रहिए और इसी तरीके से हम आपको हाँ क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करते रहेंगे और हमारी जो टीम है वो आपको क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करती रहेगी, ठीक है। तो thank you for watching. Tension बिल्कुल भी मत लीजिए कि क्या रिजल्ट होने वाला है, क्या आने वाला है। अपना रिलैक्स कीजिए, जो हो गया हो गया, आगे की स्ट्रेटजी बनाइए कि आप आगे क्या करने वाले हैं। इसके अलावा बच्चों हम आगे आपको बताते रहेंगे कि, कि आंसर की जब आएगी और उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड की जाएगी और बाकी आ, आगे आप क्या कर सकते हैं उनसे रिलेटेड वीडियोस भी आपको, जैसे कि क्या क्या आप लोगों के पास जो है आ, अगर आपने GATE एग्ज़ाम निकाल लिया तो किस तरीके से आईआईटी में अप्लाई करना है, किस किस आईआईटीज़ में आपको अप्लाई करना चाहिए आपके स्कोर के अकॉर्डिंग, तो वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे इस चैनल पे। बस आप हमारे साथ बने रहिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.